नमस्कार प्रिय बच्चों, जैसा कि हमने एक से लेकर तीन तक के प्रश्न कर लिए थे, आज हम आगे के प्रश्न प्रारंभ करते हैं। आपने आशा करती हूँ कि प्रश्न अभ्यास ठीक से देख लिया होगा। चतुर्थ प्रश्न देखिए बेटा, आप अपनी कल्पना से लिखिए कि परदादी ने पतोहू के लिए पहले बच्चे के रूप में लड़की पैदा होने की मन्नत क्यों मांगी। कहने का मतलब परदादी ने पहला बच्चा उनकी पतोहू का बेटी हो ऐसी मन्नत क्यों मांगी। बेटा पाठ हमने पूरा पढ़ा है, आपको पता है कि घर की हर औरत अपने स्वभाव में सबसे विलक्षण है, अलग है। और एक बार हम प्रश्न पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इनका उत्तर अभ्यास करेंगे। डराने, धमकाने, उपदेश देने या दबाव डालने की जगह सहजता से किसी को भी सही राह पर लाया जा सकता है। पाठ के आधार पर तर्क के साथ उत्तर देना है कि हम किसी को दबाव में ला करके सही रास्ते पे नहीं ला सकते, लेकिन अगर हम प्यार से और सहजता के साथ किसी के साथ व्यवहार करते हैं, उसे उसकी गलती का एहसास कराते हैं, तो वह व्यक्ति सही रास्ते पर आ जाएगा। आप समझ गए होंगे मेरा इशारा किस तरफ है। बिल्कुल सही। इसमें हमें वही प्रसंग देना है कि जब दादी ने चोर को किस प्रकार से चोरी करने के गंदे कार्य से विमुख करके उसे खेतीबाड़ी की ओर उन्मुख कर दिया। अगला प्रश्न है, शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है, इस दिशा में लेखिका के प्रयासों का उल्लेख कीजिए। इसमें आपको लेखिका के प्रयास जो आपने पाठ में पढ़े हैं याद करिए। हाँ, जो लेखिका ने कर्नाटक के बागलकोट कस्बे में एक प्राइमरी स्कूल शुरू करने के लिए पहले उन्होंने अपने स्तर पर प्रयास किए, बिशप से जो है प्रार्थना करी, जब उन्होंने उनकी बात नहीं मानी तो उन्होंने खुद के प्रयासों से अपने स्तर पर ही प्राथमिक विद्यालय प्रारंभ किया और बच्चों की शिक्षा के लिए उन्होंने प्रयास किए। अगला प्रश्न है, पाठ के आधार पर लिखिए कि जीवन में कैसे इंसानों को श्रद्धा भाव से देखा जाता है, कैसे इंसानों के प्रति हम श्रद्धा रखते हैं। बेटा श्रद्धा जो है वो मन का भाव है, वह थोपी नहीं जाती है। तो श्रद्धा जो है जब मन का भाव है, मन की संपत्ति है, तो वो तभी हमारी किसी के प्रति हो सकती है जब हम मन से उन चीज़ों को स्वीकार करें। तो पाठ में एक नहीं कई प्रसंग आए हैं, आप जरा अपना ध्यान पाठ पर लगाइए, आपको बिल्कुल आपके दिमाग में वो चीज़ें आ जाएंगी कि ऐसे कौन से प्रसंग हैं। हाँ बिल्कुल, जैसे कि लेखिका की माँ के बारे में भी जो प्रसंग थे कि वो कभी झूठ बोलती नहीं थी, अपना दूसरों की बातों को किसी अन्य व्यक्ति को नहीं बताती थी। ऐसी ही चीज़ें आप इसमें दे सकते हैं। सच, आठवां प्रश्न है, अकेलेपन का मज़ा कुछ और ही है, आधार पर लेखिका की बहन और लेखिका के व्यक्तित्व के बारे में आपको विचार रखना है कि अकेलेपन का मज़ा कुछ और ही है। इसमें आपको उनकी सबसे छोटी बहन का जो पाठ के अंतिम भाग में जो प्रसंग आया है कि कैसे वो अकेले ही भरी बारिश में विद्यालय का रास्ता पैदल पार करती है और पुनः लौट आती है और वो उस समय क्या उनकी अनुभूति रही होगी, ऐसा आपको इसमें व्यक्त करना है और लेखिका भी उनके व्यक्तित्व के साथ एकाकार होते हुए क्या अनुभव करती है। तो बेटा ये थे आपके प्रश्न। आपने अपनी तरफ से इनके उत्तर सोचे भी होंगे और लिखे भी होंगे। अब हम इनके उत्तरों का एक बार मिलान कर लेते हैं। तो देखें, पांचवें प्रश्न का उत्तर है, आप मिला लीजिए और लिखिए बेटा इनको। इस पाठ के आधार पर स्पष्ट है कि यदि कोई सगा संबंधी गलत राह पर हो तो उसे डराने, धमकाने, उपदेश देने या दबाव देने के बजाय उसके साथ सहजता से व्यवहार करना चाहिए। लेखिका की नानी ने भी यही कार्य किया था। उन्होंने अपने पति की अंग्रेज भक्ति का मुखर विरोध नहीं किया। मुखर मतलब वो प्रत्यक्ष रूप से उनका विरोध नहीं करती थी और ना ही समर्थन करती थी। वे जीवन भर अपने आदर्शों पे चलती रहीं। परिणाम स्वरूप समय आने पर वे अपने मनोवांछित कार्य को कर सके, मतलब जो उनको अपने मन के अनुकूल लगा वह कार्य वो कर सकी। इसी प्रकार लेखिका की माँ ने चोर के साथ जो सहजता का व्यवहार किया और उसकी पूरी मानसिकता को ही बदल दिया, वह चोरी छोड़ करके खेती करने लगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो ये ऐसे ही उदाहरण हैं, ठीक है। इसी प्रकार शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है। इसमें मैंने आपको बताया कि यही प्रसंग कि लेखिका कर्नाटक के छोटे से कस्बे बागलकोट में जब पहुंची तो वहाँ उनके दो बच्चों के लिए समुचित शिक्षा की व्यवस्था नहीं थी, तो उन्होंने वहाँ एक अच्छा स्कूल खोलने की कोशिश की। इसके लिए उसने प्रयास रूप में कैथोलिक बिशप से प्रार्थना की कि वहाँ एक स्कूल खोले, किंतु बिशप इसके लिए तैयार न होने पर लेखिका ने अपने प्रयासों से ही कुछ उत्साही लोगों के साथ उनके सहयोग से प्राइमरी स्कूल खुलवाया और सामान्य वर्ग के साथ अफसरों तक के बच्चे वहाँ पर शिक्षा प्राप्त कर सकें। अगला प्रश्न आपका था कि जीवन में कैसे इंसानों को अधिक श्रद्धा भाव से देखा जाता है। सीधी सी बात है, श्रद्धा मैंने बताया मन का भाव है, तो ये सद्गुणों पर आधारित होता है। सद्गुणी व्यक्ति के प्रति श्रद्धा उत्पन्न होती है, यस।
स्वयं सिद्ध है। देखिए, लेखिका की नानी अपने जीवन में इसलिए श्रद्धेया बनी क्योंकि उन्होंने अपने परिवार और समाज को से विरोध लेकर अपनी पुत्री का विवाह देश प्रेमी क्रांतिकारी से कराने की बात कही। लेखिका की परदादी क्यों बनी कि दो धोतियों से अधिक संचय न करने का संकल्प था। परंपरा के विरुद्ध लड़के की बजाय लड़की की मन्नत मांगी। लेखिका की माता का श्रद्धेय होने का कारण था देश की स्वतंत्रता के लिए कार्य किया, कभी किसी से झूठ नहीं बोला, किसी की गोपनीय बात को किसी अन्य से नहीं कहा। मतलब घर की हर औरत का व्यक्तित्व कुछ ऐसी प्रमुख विशेषताओं से सुसज्जित है, ऐसी विशेषताओं से आ, क्या कहें कि आप्लावित है कि हर औरत में कुछ ऐसे गुण हैं कि वह श्रद्धा की पात्र है। तो ये सब कुछ आपको इसमें लिख देना है। अब ये देखिए अंतिम और आठवां प्रश्न, सच अकेलेपन का मजा कुछ और है, ये बताना है आपको लेखिका की बहन और लेखिका के व्यक्तित्व के बारे में। इस कथन को लेते हुए हमें स्पष्ट करना है। देखिए, लेखिका और उनकी छोटी बहन रेणु अकेले अपने चुने रास्ते पर चलने का दोनों में दृढ़ साहस था। लेखिका ने अपनी साहस के बल पर, लेखिका जो है उन्होंने अपने साहस के बल पर लोगों के बीच रहकर नारी जागृति का कार्य किया। उन्होंने शादीशुदा औरतों पर पर पुरुषों के साथ नाटक में काम करने के लिए उनको प्रेरित किया। बागलकोट में बच्चों के लिए प्राइमरी स्कूल खुलवाया। लेखिका की बहन रेणु अपने हठी स्वभाव की धनी थी। स्कूल की बस न आने पर सबके मना करने पर भी भयंकर वर्षा के बीच पैदल स्कूल चली गई। इससे सिद्ध होता है कि ये दोनों व्यक्ति स्वतंत्र सोच के धनी हैं और अपनी सोच के आधार पर अपनी राह पर चलने की हिम्मत रखते हैं। तो इस प्रकार से आपको ठीक से समझ करके प्रश्नों के उत्तर देने हैं और फिर इन आदर्श उत्तरों से आप अपने उत्तरों को मिला सकते हैं और इनको याद करके एक बार लिखने का अभ्यास भी करें। धन्यवाद।